Hello friends, I am dr kamla upadhyay. आप सभी का tension gone notes चैनल में स्वागत है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ शेयर करें और हमारी नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
फ्रेंड्स, आज का लेक्चर asterias यानी कि star fish पर है और इस टॉपिक में आज हम asterias के Water Vascular System के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, हम asterias यानी कि तारा मछली के हम Water Vascular System के बारे में डिटेल में जानें उसके पहले हम इसके फिगर को समझ लेते हैं। तो यहाँ पे आपको तारा मछली यानी asterias की Water Vascular System को दिखाया गया है। तो आप यहाँ पे जो ये फिगर दिखाया गया है इसकी जो डिफरेंट लेबलिंग है यानी कि जो इसके डिफरेंट पार्ट्स हैं उसको मेरे साथ में यहाँ पे अच्छे से समझ लेंगे, ताकि जब आगे मैं इसके बारे में डिटेल में आपको समझाऊंगी तो आपको ये इजीली समझ में आ जाएगा, ताकि आपके दिमाग में एक पिक्चर रहे कि किस पार्ट की बात हो रही है। तो यहाँ पे देखिए मैंने नंबर वन से लेके सेवन तक यहाँ पे नंबरिंग की हुई है इसके जो डिफरेंट पार्ट्स हैं। तो नंबर वन पे आप देखेंगे इसमें एक गोल आपको आकार का एक मैड्रिपोराइट दिखाई दे रहा है, ठीक है। मैड्रिपोराइट के नीचे फिर नंबर टू पे देखिए कैनाल निकली हुई है जिसे मैंने लिखा है स्टोन कैनाल और ये एस शेप की है। फिर आप देखेंगे स्टोन कैनाल नीचे जाके एक, अ, पंचभुज एक रिंग कैनाल से जाके जुड़ी हुई है, क्योंकि रिंग शेप में है, गोलाई में जैसे है, ये पूरी बंद है और इसकी भुजाएं पांच हैं, इस वजह से इसको कह रहे हैं पेंटागोनल रिंग कैनाल। तो इससे ये जाके जुड़ी हुई है। उसके बाद फोर पे आप देखेंगे टाइडमेंट्स बॉडी, तो अंदर की ओर इसमें कुछ गोलाकार सी कुछ इसमें आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है जिसे हम कह रहे हैं टाइडमैन बॉडी। और हर एक साइड में आपको ये दो दो नंबर में दिखाई दे रही है। सिर्फ जहां पे ये स्टोन कैनाल दिखाया गया है वहां पे टाइडमैन बॉडी का नंबर सिर्फ एक है। तो इस तरह से जब आप इसको काउंट करेंगे देखिए पूरे नाइन है, ठीक है, एक कम है जहां पे स्टोन कैनाल है, ठीक है। तो फोर के बाद नंबर फाइव पे आ जाइए। तो जो पेंटागोनल जो रिंग कैनाल है इसके जो किनारे हैं उससे फिर से एक एक कैनाल निकली हुई है, देखिए पांचों भुजाओं में, और इसे हम कह रहे हैं रेडियल कैनाल, ठीक है। नंबर फाइव पे देखेंगे रेडियल कैनाल। फिर रेडियल कैनाल से भी दो, दोनों ही साइड से इसमें फिर से पतली पतली कैनाल्स निकली हुई हैं जिसे हम कह रहे हैं नंबर सिक्स पे आ जाइए लेटरल कैनाल। फिर लेटरल कैनाल बिल्कुल किनारे पे जाके ये ट्यूब फुट पे जाके ये जुड़ी हुई है। देखिए सेवन एक ऊपर भी लिखा हुआ है और एक नीचे भी लिखा हुआ है ट्यूब फीट, यानी कि बहुत सारी ये फीट है तो इस वजह से यहाँ ट्यूब फीट कह रहे हैं। ऊपर एक ट्यूब फुट का स्ट्रक्चर आपको दिखाया गया है जिसमें लिखा है एम्पुला, ऊपर वाला जो गोलाकार उसका स्ट्रक्चर है उसको हम कह रहे हैं एम्पुला। उसके बाद जो बीच वाला हिस्सा है उसे कह रहे हैं पोडियम, और सबसे नीचे उसमें सकर। तो ये तीनों मिलकर के एक ट्यूब फुट को बना रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये जो asterias है उसका Water Vascular System है। इसी को आगे एक बार फिर से हम समझेंगे नेक्स्ट जो इसका सेगमेंट है उसमें।
इस सेगमेंट में आपको इकाइनोडर्म का एक बेसिक Water Vascular System यहाँ पे दिखाया गया है। सो फ्रेंड, यहाँ पे इस फिगर में, पिछले फिगर में कुछ स्ट्रक्चर्स मिसिंग थे, इस वजह से मैंने इस फिगर को भी लिया हुआ है यहाँ पे, ताकि आपको इसके स्ट्रक्चर को समझने में आसानी हो, इसके जो पार्ट्स हैं उसको समझने में आसानी हो। तो यहाँ पे सबसे पहले हम जो येलो नंबरिंग हमने की हुई है उसको पहले हम ध्यान देंगे, उसके बाद जो जिनमें नंबरिंग नहीं की हुई है उसको हम फिर देखेंगे। ओके, तो सबसे पहले मैंने जैसे आपको बताया जो Water Vascular System है उसकी स्टार्टिंग हमने की मैड्रिपोराइट से। मैड्रिपोराइट फिर हमने कहा कि एक एस शेप स्ट्रक्चर नीचे को इसमें एक कैनाल निकली हुई है जिसे कहा हमने स्टोन कैनाल। फिर स्टोन कैनाल एक पेंटागोनल रिंग से जाके जुड़ी हुई है जिसे हमने कहा रिंग कैनाल। ठीक है, रिंग कैनाल के अंदर फिर हमने बोला कि कुछ इसमें डार्क स्पॉट्स लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, ग्लैंडुलर स्ट्रक्चर्स हैं, जिसे हमने कहा टाइडमेंट्स बॉडी। और इन टाइडमेंट्स बॉडी का जो नंबरिंग था इस रिंग कैनाल में अंदर की ओर से ये पूरे 9 थे। ठीक है, फिर टाइडमेंट बॉडी के बाद नंबर 5 में आ जाएँगे। देखिए यहाँ पे पोलियन वेसिकल लिखा हुआ है, इनके बीच में आपको ये पियर शेप्ड स्ट्रक्चर आप लोगों को दिखाई दे रहा है, तो इसे हम कह रहे हैं पोलियन वेसिकल, जो पिछले फिगर में मिसिंग थे। ओके, तो टाइडमेंट बॉडी के बाद पोलियन वेसिकल। फिर 6 में मैंने आप लोगों को बताया था जो पेंटागोनल रिंग कैनाल है उसके पाँचों भुजाओं से, उसके किनारों से कैनाल निकली हुई है जिसे कह रहे हैं रेडियल कैनाल। फिर रेडियल कैनाल 6 के बाद आप 7 पे आ जाइए, इसी के दोनों साइड से फिर से पतली पतली कैनाल्स निकली हुई है जिसे कहा लेटरल कैनाल। उसके बाद फाइनली ये जो लेटरल कैनाल है बिल्कुल किनारे की ओर ये ट्यूब फीट से ये जुड़ी हुई है। ठीक है, तो इस वाले स्ट्रक्चर में आपको एक और यहाँ पे एक स्ट्रक्चर ऐड मिला है जो कि नंबर 5 पे है, पोलियन वेसिकल। तो जो नंबरिंग है हमारे Water Vascular System की, एक बार फिर से यहाँ पे रिवाइज कर लेंगे। फर्स्ट पे मैड्रिपोराइट, सेकंड पे स्टोन कैनाल, थर्ड पे रिंग कैनाल, फोर पे टाइडमेंट्स बॉडी, नंबर 5 पे पोलियन वेसिकल्स, देन पोलियन वेसिकल्स के बाद हमने देखा 6 पे आ जाएँगे रेडियल कैनाल, 6 के बाद 7 पे लेटरल कैनाल और फाइनली 8 पे ट्यूब फीट। ओके, और इसके अलावा आप ऊपर देखेंगे नंबर 1 पे मैड्रिपोराइट, मैड्रिपोराइट के जस्ट नीचे वाला जो स्ट्रक्चर है उसे हम कह रहे हैं एम्पुला। ओके, याद रखेंगे मैड्रिपोराइट के नीचे वाला जो स्ट्रक्चर है उसे कह रहे हैं एम्पुला। सो फ्रेंड्स, एक बार फिर से यहाँ पे हम Water Vascular System को देख रहे हैं। अब यहाँ पे आपको बताना है कि क्या यहाँ पे पार्ट मिसिंग है। ओके, तो इस फिगर में एक पार्ट मिसिंग है, चलिए उसको ढूंढते हैं। तो नंबर 1 पे मैंने कहा मैड्रिपोराइट, उसके बाद ये जाके जुड़ेगा स्टोन कैनाल से, स्टोन कैनाल फिर 3 पे पेंटागोनल रिंग कैनाल से जुड़ेगी, रिंग कैनाल के अंदर टाइडमेंट बॉडीज। ओके, अब टाइडमेंट बॉडीज के साथ में था पोलियन वेसिकल्स। ठीक है, तो पोलियन वेसिकल्स नंबर 5 पे, उसके बाद जो ये पेंटागोनल रिंग कैनाल है इसके एजेस से चारों सॉरी पांचों कोनों से इसमें से एक एक कैनाल निकलेगी जिसे कहेंगे रेडियल कैनाल। फिर रेडियल कैनाल के दोनों साइड से इसमें और भी पतली पतली कैनाल निकली हुई है जिसे कहा लेटरल कैनाल, और लेटरल कैनाल फाइनली जाके जुड़ेगी ट्यूब फीट से। ओके, सो ये Water Vascular System के डिफरेंट पार्ट्स हैं जो हमने अभी तक इतने सेगमेंट में हमने देखे। तो आई होप कि आपको ये अब तक याद हो चुके होंगे। तो चलिए अब आगे डिटेल में इनके बारे में जानें। चलिए अब डिटेल में Water Vascular System, जिसे कि एम्बुलेक्रल सिस्टम भी कहा जाता है, उसके बारे में जानें। सो फ्रेंड, जो Water Vascular System है इकाइनोडर्म्स का, ये दरअसल जो इसका सीलोम है उसका एक मॉडिफाइड पार्ट है। ओके, तो सीलोम हम किसे कहेंगे? जो बॉडी वॉल और जो इंटेस्टाइनल कैविटी है उसके बीच की जो कैविटी है उसका मॉडिफाइड पार्ट, उस, उसकी जो बीच की कैविटी है उसे हम कहेंगे सीलोम। उसी का मॉडिफाइड पार्ट ही Water Vascular System है, ठीक है, जिसके अंदर सी वाटर भरा होता है और इसके साथ ही साथ अमीबॉइड कार्पसल्स बने होते हैं, और जो इसकी वॉल्स हैं वो मस्कुलर वॉल होती हैं और अंदर से वो सिलिएटेड एपिथेलियम की बनी होती है। ओके, तो ये जो मेन सिस्टम है इकाइनोडर्म का, ये इकाइनोडर्म्स को उसके लोकोमोशन में हेल्प करता है। लेटर ऑन हम इसके और भी फंक्शंस जानेंगे कि इसके और क्या-क्या काम है। तो फिलहाल आप इतना जानें कि जो Water Vascular System है फिलहाल वो इकाइनोडर्म्स को उसको उसके लोकोमोशन में हेल्प करता है। तो जो इसके डिफरेंट पार्ट्स हैं, अब ये जो Water Vascular System है ये कई सारे इसके डिफरेंट पार्ट्स हैं जिनसे मिलके ये बना हुआ है। तो वो जो डिफरेंट पार्ट्स हैं उसको हम यहाँ पे अब एक बार फिर से जान लेते हैं और इसके बाद तो आप लोगों को ये याद ही हो जाएंगे। तो सबसे नंबर वन पे हम इसका जो पहला पार्ट है उसे हम कहेंगे मैड्रिपोराइट। फिर मैड्रिपोराइट के बाद ये जाके जुड़ता है स्टोन कैनाल से, स्टोन कैनाल फिर जुड़ती है रिंग कैनाल से थर्ड नंबर पे, और इसके बाद टाइडमेंट बॉडीज आती हैं। उसके बाद फिफ्थ नंबर पे पोलियन वेसिकल्स, देन सिक्स पे रेडियल कैनाल, सेवन पे लेटरल कैनाल या इन्हें पोडियल कैनाल्स भी कहा जाता है, उसके बाद ट्यूब फीट। ओके, तो यहाँ पे इसके जो डिफरेंट ये पार्ट्स हैं आपको इस फिगर में आप आसानी से इनको ढूंढ सकते हैं। तो इस तरह से आप एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिए कि जो Water Vascular System है उसके एट पार्ट हैं। सबसे, सबसे पहले आएगा मैड्रिपोराइट, देन स्टोन कैनाल, फिर रिंग कैनाल, देन टाइडमेंट बॉडीज, उसके बाद पोलियन वेसिकल्स, रेडियल कैनाल, उसके बाद लेटरल कैनाल्स और podial canals and lastly tube feet. चलिए अब मैड्रिपोराइट के बारे में जानें जो कि Water Vascular System का पहला पार्ट है। सो फ्रेंड, जो मैड्रिपोराइट है star fish का, ये उसके एबोरल सरफेस या आप समझ सकते हैं कि उसके पीठ वाली जो साइड है वहाँ पे उसके दो आर्म्स के बीच में उनके जंक्शन पे ये रहता है। तो इस वजह से इन दोनों आर्म्स को जिनके जंक्शन पे मैड्रिपोराइट है उन दो आर्म्स को बाइवियम कहेंगे, और जबकि जो बची हुई जो तीन आर्म्स हैं उसकी उसे कहेंगे ट्राइवियम। ठीक है, तो हमेशा जो मैड्रिपोराइट है वो बाइवियम पे रहेगा और इस तरह से ये एक बहुत ही थिक राउंड स्ट्रक्चर है और कैलकेरियस है, है, ठीक है। थोड़ा सा आप समझ सकते हैं कि कैल्शियम कार्बोनेट उसका बना हुआ ये स्ट्रक्चर है और इसमें बहुत सारे पोर्स हैं और ये जो पोर्स हैं इनका नंबर अप्रॉक्स 250 हो सकता है और ये पोर्स इसको एक तरह से छन्नी का, छन्नी की तरह का स्ट्रक्चर इसको देते हैं। और ये फाइनली ये जितने भी पोर्स हैं फिर ये अलग अलग, मतलब आप समझिए कि हर एक पोर से एक एक कैनाल निकली हुई है जिसे हम कह रहे हैं पोर कैनाल, और ये सारी पोर कैनाल फिर फाइनली जाके एक मोटी कैनाल से जाके जुड़ती हैं जिसे कहते हैं कलेक्टिंग कैनाल। और ये जो कलेक्टिंग कैनाल है उसके बाद ये फाइनली एक सैक लाइक स्ट्रक्चर जिसको एम्पुला कहते हैं उससे जाके ये जुड़ती हैं, जो जस्ट मैड्रिपोराइट के नीचे ये सिचुएटेड रहती है, यानी कि वहां पे ये रहती है। और इस तरह से जो अब एम्पुला है ये फाइनली स्टोन कैनाल से फिर जाके कनेक्ट होती है। ओके, तो मैंने आपको क्या बताया, जो मैड्रिपोराइट है वो एबोरल सरफेस पे है, बाइवियम पे है, इसमें बहुत सारे इसमें पोर्स हैं जिन्हें हम कह रहे हैं आ, पोर कैनाल, ठीक है, उनके नीचे से कैनाल निकली हुई है तो हम उन्हें कह रहे हैं पोर कैनाल। और पोर कैनाल फाइनली फिर एक दूसरी कैनाल से जाके जुड़ रही है जिसे कह रहे हैं कलेक्टिंग कैनाल, और कलेक्टिंग कैनाल फिर एक सैकलाइट स्ट्रक्चर से जाके जुड़ती है जिसे कहेंगे एम्पुला, और एम्पुला फाइनली लीड करेगी स्टोन कैनाल को। और जो ये मैड्रिपोराइट है इसका छन्नी का तरह का आकार है, यानी कि छन्नी की तरह का इसका फंक्शन है, पानी को छानने का एक तरह से काम कर रही है, क्योंकि इसमें बहुत सारे इसमें पोर्स हैं और इन पोर्स का नंबर लगभग 250 हो सकता है। तो ये यहाँ पे मैड्रिपोराइट के बारे में मैंने आपको बताया। और साथ ही देखिए इसका स्ट्रक्चर नीचे आपको दिखाया भी है फिगर, तो आप देखिए जो मैड्रिपोराइट है उसके नीचे एम्पुला दिखाया गया है, फिर स्टोन कैनाल। ओके, और साथ ही इसका फ्लो चार्ट भी दिखाया है ताकि आपको ये आसानी से समझ में आ जाए। तो मैड्रिपोराइट उसके नीचे लिखा हुआ देखिए place is bivalve, sieve like structure यानी कि छन्नी के तरह का इसका स्ट्रक्चर है, और ये कैलकेरियस डिस्क है और इसमें बहुत सारे पोर्स हैं, इनका नंबर अप्रॉक्स 250 हो सकता है और हर एक पोर से पोर कैनाल निकली हुई है और pore canal finally collecting canal के साथ में जुड़ती है और ये जो कलेक्टिंग कैनाल है फाइनली ये जाके लीड करती है एक सैक लाइक स्ट्रक्चर जिसको एम्पुला कहते हैं, जो जस्ट मैड्रिपोराइट के नीचे रहती है, और फिर एम्पुला फिर लीड करेगी स्टोन कैनाल को, यानी कि एम्पुला फाइनली जाके जुड़ेगी स्टोन कैनाल से। नेक्स्ट जो Water Vascular System का पार्ट है उसे कहेंगे स्टोन कैनाल या फिर इसे मैड्रिपोरिक कैनाल भी कहा जाता है। फ्रेंड्स जैसा कि आपको याद ही होगा ये जस्ट मैड्रिपोराइट के नीचे एक एस शेप ट्यूब थी जो इसके रिंग कैनाल पे जाकर के ये ओपन हो रही थी, यानी कि उसके ओरल साइड में ओपन हो रही थी और जो star fish है उसके माउथ के चारों ओर से को ये घेरे हुए रहती है।
और जो इसकी दीवारें हैं वो कैलकेरियस हैं। तो कैलकेरियस होने की वजह से ही इसका नाम स्टोन कैनाल इसको नाम दिया गया है। और इसकी जो अंदर की जो लाइनिंग है उसमें सीलिया या फ्लैजिला होती हैं जो पानी को अंदर धकेलने में इसको हेल्प करती हैं। तो इस तरह से जो स्टोन कैनाल है ये अपने एक्सियल ऑर्गन के साथ में एक्सियल साइनस पे ये क्लोज होती हैं, ठीक है। तो इस तरह से इसका एक तरह से आपको यहाँ पे फिर से फ्लो चार्ट दिया गया है कि इसका स्ट्रक्चर क्या है और इसका फिगर यहाँ पे नीचे से मैंने आपको एक कट उसका दिखाया हुआ है, देखिए साइड में मेड्रीपोराइट और उसके नीचे एम्पुला दिखाया है, फिर स्टोन कैनाल दिखाया है। और इस फ्लो चार्ट को हम फिर से एक बार समझ लेते हैं। स्टोन कैनाल लिखा है ए पे और इसके नीचे लिखा है एस शेप्ड स्ट्रक्चर है ये या ट्यूब है और ये ओरल साइड में है और ये माउथ को चारों ओर से घेरे रखती है अपने कैलकेरियस वॉल से, इस वजह से इसका नाम स्टोन कैनाल दिया गया है इसका नाम। और इसकी जो अंदर की जो लाइनिंग है उसमें बहुत सारे सीलिया और फ्लैजिला होते हैं जो पानी को कैनाल सिस्टम में धकेलने में हेल्प करते हैं। और फाइनली जो स्टोन कैनाल है वो जाके जुड़ती है रिंग कैनाल से। Water Vascular System का जो थर्ड पार्ट है उसे कहेंगे रिंग कैनाल। तो रिंग कैनाल का यहाँ पे नीचे स्ट्रक्चर आप लोगों को दिखाया गया। आप देखिए पेंटागोनल है यानी कि ये पंचभुजाकार है और इसके पांचों भुजाओं से कोने निकले हुए हैं और इन कोनों से रेडियल कैनाल जुड़ी हुई रहती है। और ये इसोफेगस जो होता है star fish का उसको एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर से ये घेरे हुए रहती है, ठीक है। तो इस तरह से इसके पांच एंगल हैं यानी कि पांच इसके किनारे निकले हुए रहते हैं जो जुड़ते हैं रेडियल कैनाल से। इसके बाद Water Vascular System का जो फोर्थ पार्ट है उसे कहेंगे टाइडमेंट्स बॉडीज या फिर इन्हें रेसमोस ग्लैंड्स भी कहा जाता है और इनका नंबर नाइन होता है। जैसा कि नीचे फिगर में आपको दिखाया गया है, जो पेंटागोनल रिंग कैनाल है उसके अंदर की साइड से ये ग्लैंडुलर राउंड येलोइश स्ट्रक्चर्स हैं, सैक लाइक स्ट्रक्चर्स हैं और ये हर रेडियस और इंटर रेडियस के बीच एक एक टाइडमेंट बॉडी होती है। और जहाँ पे ये स्टोन कैनाल वाली जो पोजीशन है, जहाँ पे स्टोन कैनाल रिंग कैनाल से जुड़ता है, वहां पे सिर्फ एक टाइडमेंट बॉडी होती है, ठीक है। तो इस तरह से टोटल टाइडमेंट बॉडी का जो नंबर था हमने देखा था हर एक में दो हैं और स्टोन कैनाल जहाँ पे है वहां पे सिर्फ एक ही टाइडमेंट बॉडी है। तो इस तरह से इनका टोटल नंबर हो गया नाइन। और इनका जो मेन फंक्शन है यानी कि इनका क्या काम है इसके बारे में बिल्कुल क्लियर नहीं है, लेकिन अलग-अलग वर्कर्स का इसके बारे में, इसके काम के बारे में अलग-अलग अपनी राय है। कुछ बोलते हैं इसको ये फिल्टरिंग डिवाइसेस हैं यानी कि फिल्टर करती हैं पानी को या कुछ भी है उसको फिल्टर करती हैं, या कुछ का कहना है कि ये एंजाइम फॉर्मिंग बॉडीज हैं यानी कि एंजाइम फॉर्म करती हैं, और कुछ मानते हैं कि ये लिम्फेटिक ग्लैंड्स हैं, ठीक है, जो फैगोसिटिक अमीबोसाइट्स को बनाती हैं और उसके बाद वो इसे Water Vascular System में रिलीज करती हैं। तो इस सेगमेंट में आपको बताया गया वाटर वैस्कुलर के दो और part, ring canal and Tideman's bodies.
इस सेगमेंट में आपको टाइडमैन बॉडीज या रेसमोस ग्लैंड्स का फ्लो चार्ट यहाँ पे दिखाया गया है कि वो किस तरह से बनी हुई है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, जो टाइडमैन बॉडीज हैं वो छोटी, गोल और पीले रंग की ग्लैंडुलर स्ट्रक्चर हैं, सैक लाइक स्ट्रक्चर हैं और ये पेरिटोनियम की बनी है और ये जाके खुलती हैं रिंग कैनाल के अंदर की साइड पे। ओके, या आप कह सकते हैं जो रिंग कैनाल है उसके अंदर की साइड टाइडमैन बॉडीज होती हैं, उसके हर एक रेडियस और इंटर रेडियस पे, ठीक है। और हर एक रेडियस और इंटर रेडियस पे होने की वजह से, यानी कि हर एक पे दो दो नंबर है इसका, जैसा कि फिगर में यहाँ पे दिखाया गया है। तो इस तरह से ये जो टाइडमैन बॉडीज हैं इनका टोटल नंबर है नाइन, ठीक है। सिर्फ जहाँ पे ये स्टोन कैनाल है वहां पे एक ही टाइडमैन बॉडी होने की वजह से टोटल इनका नंबर होता है नाइन। और इसके फंक्शन के बारे में जैसे मैंने बताया कि बिल्कुल भी क्लियर नहीं है या बिल्कुल भी एक्यूरेट नहीं है कि ये दरअसल इनका फंक्शन क्या है या ये किस काम आती हैं। तो अलग-अलग मैंने बताया कि अलग-अलग जो साइंटिस्ट हैं उनके अकॉर्डिंग कुछ बोलते हैं कि इसे फिल्टरिंग डिवाइसेस हैं ये, कुछ बोलते हैं ये एंजाइम farming बॉडीज हैं, या कुछ का कहना है ये लिम्फेटिक ग्लैंड्स हैं जो फैगोसिटिक अमीबोसाइट्स को बनाती हैं और उसके बाद फाइनली उसको Water Vascular System में रिलीज करती हैं। तो यही आपको यहाँ पे टाइडमैन बॉडीज के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट जो Water Vascular System का पार्ट है उसे कहेंगे पोलियन वेसिकल्स। सो फ्रेंड, पोलियन वेसिकल्स को हमने देखा था, जो टाइडमैन बॉडीज हैं उनके बीच में ही आपने इसको देखा था। और जो इनका स्ट्रक्चर है वो पियर शेप है, यानी कि नाशपाती के आकार की हैं ये। और इनकी जो दीवारें हैं वो पतली होती हैं, पतली दीवारों की बनी है। साथ ही कॉन्ट्रैक्टाइल ब्लैडर्स हैं, यानी कि ये जो ब्लैडर है ये सिकुड़ सकती हैं, ये फैल सकती हैं। और जो रिंग कैनाल है उसके बाहर की साइड ये उसके इंटर रेडी पे होने की वजह से उसके बाहर की साइड ये रिंग कैनाल पे ओपन होती है, ठीक है। और इनका नंबर किसी भी Water Vascular System में किसी भी एनिमल के अंदर यानी कि काइनोडर्म के अंदर ये वेरी कर सकता है अकॉर्डिंग टू स्पीशीज। और ये चार हो सकती हैं या तीन भी हो सकती हैं, तो ये स्पीशीज पे डिपेंड करता है कि कितना नंबर रहेगा इनका। और इनका अगर हम फंक्शन देखें तो ये मेनली ये जो प्रेशर है अम्बुलेक्रल सिस्टम में जो वाटर का प्रेशर है उसको ये रेगुलेट करती हैं। और साथ ही साथ ये भी मानते हैं कि ये अमीबॉइड सेल्स को बनाती हैं जो उसके बाद ये अम्बुलेक्रल सिस्टम में उसको रिलीज करती हैं, ठीक है। अमीबॉइड सेल्स को मैन्युफैक्चर करेंगी अम्बुलेक्रल सिस्टम की। इसके बाद जो नेक्स्ट Water Vascular System है उसका पार्ट है उसे हम कहेंगे रेडियल कैनाल्स। तो रेडियल कैनाल्स आपने देखा था कि जो पेंटागोनल रिंग थी, रिंग कैनाल, उसके जो किनारे थे उससे हर एक किनारे से एक एक कैनाल निकली हुई है, ओके, उसी को हमने कहा रेडियल कैनाल। और जो रेडियल कैनाल है वो आप समझ लीजिए कि जो इसकी फाइव आर्म्स हैं उसमें उसके एंड तक ये गई हुई रहती हैं। ओके, यानी कि ये ओरिजिनेट रहेंगी रिंग कैनाल से और इनका एंड होगा जो उसके पांचों जो आर्म्स हैं उसका जो लास्ट जो टिप है वहाँ तक ये कंटिन्यू रहेंगी। नेक्स्ट जो Water Vascular System का पार्ट है उसे कहेंगे लेटरल कैनाल और इसे पोडियल कैनाल भी कहा जाता है। सो फ्रेंड, जो लेटरल कैनाल है आपने देखा था वो रेडियल कैनाल जो कि बीच में से एक मोटी सी कैनाल है, उसके दोनों ही ओर से ये निकली हुई पतली पतली सी कैनाल्स है जिसे हमने कहा लेटरल कैनाल। तो लेटरल कैनाल जो है किसी भी, अ, star fish की आर्म में पूरी उसकी लंबाई में ये फैली हुई रहती हैं और ये अल्टरनेटिवली ये लॉन्ग एंड शॉर्ट होंगी, एक बार ये दोनों ही साइड से लंबी रहेंगी और एक बार ये छोटी रहेंगी। तो इस तरह से इसका सीरीज रहेगा लॉन्ग एंड शॉर्ट कैनाल का। तो इस तरह से ये फाइनली अगर आप इसका फिगर नीचे देखेंगे तो फाइनली आप देखेंगे जो लेटरल कैनाल है ये ट्यूब फुट पे जाकर के ओपन होती है और जहाँ पे ये ट्यूब फुट के साथ में ये जुड़ी हुई रहती है वहाँ पे एक मस्कुलर वॉल होता है जो पानी को पीछे जाने से यानी कि रेडियल कैनाल में वापस जाने से रोकता है। तो आप ये समझ सकते हैं कि लेटरल कैनाल जहाँ पे ट्यूब फुट के साथ में जुड़ी है वहाँ पे उस जॉइंट पे इसमें एक तरह से एक डोर है जो कि जैसे ही पानी इसके ट्यूब फुट पे जाएगा तो वहाँ पे ये डोर को क्लोज कर देगा जिससे कि पानी वापस इसके रेडियल कैनाल पे ना जाए। तो ये लेटरल कैनाल के बारे में है। लास्टली जो Water Vascular System का पार्ट है उसे कहेंगे ट्यूब फुट। सो फ्रेंड, जो ट्यूब फुट है आपने जैसे आप फिगर में आप देखेंगे ये दोनों ही साइड से यानी कि लेटरल कैनाल के दोनों ही साइड से एक एक रो में ये अटैच रहती हैं और एक बार ये लंबी रहेंगी एक बार ये छोटी रहेंगी, यानी कि अल्टरनेटिवली ये लॉन्ग एंड शॉर्ट रहेंगी। और जो इनकी वॉल है वो थिन वॉल की बनी हुई सर्कुलर मसल ट्यूब है दरअसल ये, ठीक है। तो इस तरह से एक ट्यूब फुट से दूसरे ट्यूब फुट पे जब जाएँगे तो उसके बीच में एक गैप होता है और उस गैप को हम कहेंगे अम्बुलेक्रल पोर। ओके, और जो ट्यूब फुट है वो तीन रीजन से बना हुआ रहेगा, यानी कि अगर आप एक सिंगल ट्यूब फुट को देखेंगे तो उसके तीन भाग होते हैं, जैसा कि हमने स्टार्टिंग के फिगर में देखा था। ऊपर वाले गोल वाले स्ट्रक्चर को हमने कहा था एम्पुला, फिर उसके नीचे जो स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर था उसे पोडियम, और सबसे नीचे उसमें सकर। ठीक है, तो ये ट्यूब फुट का स्ट्रक्चर है। और टोटली जो ट्यूब फुट है या ट्यूब फीट है आपने देखा कि दोनों ही साइड से वो लेटरल कैनाल से जुड़ी हुई रहेंगी। तो इस तरह से हमने जो Water Vascular System है इकाइनोडर्म का, star fish का, उसके हमने डिफरेंट पार्ट्स के बारे में जाना। ओके, तो क्या आप लोग इसको फिर से एक बार रिवाइज कर सकते हैं कि इसके कौन-कौन से डिफरेंट पार्ट थे? तो चलिए एक बार मेरे साथ में रिवाइज करिए। नंबर वन पे हमने मैड्रिपोराइट को पढ़ा, उसके बाद वो एस टाइप, एस शेप्ड एक कैनाल से जुड़ती है जिसे हमने कहा स्टोन कैनाल। स्टोन कैनाल फिर पेंटागोनल रिंग कैनाल से जुड़ी।
फिर रिंग कैनाल के अंदर हमने टाइडमैन बॉडीज देखी जिनका नंबर था नाइन। फिर टाइडमैन बॉडी के बाद हमने देखा कि जो रिंग कैनाल है उसके सभी सभी किनारों से एक एक कैनाल निकली हुई है, जिसे हमने कहा रेडियल कैनाल। लेकिन रेडियल कैनाल के पहले हमने पढ़ा था टाइडमैन बॉडी के बीच में एक और वेसिकल होता है जिसे हमने कहा था, क्या बोला था बताइए, पोलियन वेसिकल बताया था ना मैंने, ठीक है। तो पोलियन वेसिकल के बाद नेक्स्ट जो सिक्स नंबर पे या जो भी जो कैनाल है उसे कहेंगे हम रेडियल कैनाल। और रेडियल कैनाल के फिर हमने देखा था दोनों ही साइड से उसमें पतली पतली कैनाल्स और निकली हुई हैं, जिसे हमने कहा लेटरल कैनाल। और लेटरल कैनाल फाइनली ट्यूब फुट से जाके जुड़ती है, ठीक है। तो ये पूरा स्ट्रक्चर हमने इकाइनोडर्म में asterias के Water Vascular System में पढ़ा। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक बार फिर से asterias के Water Vascular System का स्ट्रक्चर दिखाया हुआ है, तो आप इसको यहाँ पे रिवाइज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको पोलियन वेसिकल दिखाया गया Water Vascular System में, तो आप इसको रिवाइज कर लेंगे इस फिगर को देख के भी। चलिए अब Water Vascular System के फंक्शंस भी जान लें, यानी कि इसका क्या काम है इस एनिमल में। तो फ्रेंड, जो Water Vascular System है इस एनिमल को सबसे पहले इसके लोकोमोशन में हेल्प करता है, यानी कि जो पानी का प्रेशर है, जहाँ की ओर पानी का प्रेशर ज़्यादा रहेगा उस ओर ये एनिमल मूव करेगा। तो इस तरह से अपने हाइड्रोलिक प्रेशर मैकेनिज्म के थ्रू ये Water Vascular System इस एनिमल को इसके मूवमेंट में हेल्प करता है। दूसरा जो इसका फंक्शन है वो है इसके ट्यूब फीट, यानी कि जो इसके ट्यूब फीट है वो एक तरह से इसके लिए रेस्पिरेटरी ऑर्गन की तरह काम करते हैं, क्योंकि इसकी दीवारें पतली होती हैं तो इस वजह से यहाँ से इसमें गैसियस एक्सचेंज होता है इन्वायरमेंट के साथ में, और जो इसका इंटरनल इन्वायरमेंट है वहाँ की गैसेस और बाहर की जो गैसेस हैं उसमें एक्सचेंज इन्हीं ट्यूब फीट की वॉल के थ्रू ये करता है। और तीसरा जो इसका फंक्शन है वो है ट्यूब फीट का अगेन, कि ये एंकरिंग ऑर्गन है इस, इसकी बॉडी की, ठीक है। यानी कि किसी भी सबस्ट्रेटम को या किसी भी चीज को अगर इसको पकड़ना है तो वो ट्यूब फीट की हेल्प से ये उस सबस्ट्रेटम से चिपक सकता है, और साथ ही ये जो ट्यूब फीट है वो इससे फूड को कैप्चर करने में यानी कि पकड़ने में और उसको हैंडल करने में इसको हेल्प करते हैं। तो इस तरह से ये तीन अलग-अलग फंक्शन है Water Vascular System के जो इस एनिमल में देखे गए हैं। सो फ्रेंड, आज के लेक्चर में इतना ही। आई होप कि आपको Water Vascular System of Asterias अच्छे से क्लियर हो गया होगा, और इसी के साथ ही मैं लेक्चर यहीं ख़त्म करती हूँ। और आप इसको अच्छे से समझिए, अगर नहीं समझ में आता दोबारा से आप इसको सुनिए और अपने एग्जाम में अच्छा स्कोर कीजिए, ओके। और अगर अच्छे नंबर आते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए, इससे मुझे बहुत खुशी होगी। Thank you.